दोस्तों नमस्कार जैस्री कुष्णा जैस्री राधे दोस्तों आज हम बात करेंगे 5 अक्टूबर 6 अक्टूबर और 7 अक्टूबर के लव रासी फल के बारे में तीनों ही दिन मिथुन रासी का चंद्रमा रहेगा और नक्षत्र की स्थिती 5 अक्टूबर को मिर्ग सिरा यानि की मंगल का नक्षत्र आद्रा नक्षत्र 6 अक्टूबर को जो की राहू का नक्षत्र और पनर्वसू नक्षत्र 7 अक्टूबर को जो की गुरू का नक्षत्र है इन तीनों नक्षत्रों का प्रभाव ये तीनों दिन की इस्तिती किस प्रकार से निर्धारित करेगा आपका चंद्रमा आईए जानते हैं दोस्तों वो नए दर्सक जो हमारे रासी फल के कारिक्रम को पहली बार देख रहे हैं उनकी जानकारी के लिए बता दें हमारा रासी फल चंद्रासी यानि मून साइन के अनुसार होता है उसी के अनुसार इस लव रासी फल को देखें बस उने अगर आपको चंद्रासी यानि मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम रासी के अनुसार भी देखवा सुन सकते हैं दोस्तों तीनों दिन की स्तिती जानेंगे 5 अक्टूबर, 6 अक्टूबर, 7 अक्टूबर चलिए सुरू करते हैं आपका लव रासिफा लेकिन उससे पूर्व आपको जानकारी दे दें अगर आप नवरात्री पार्ट की बुकिंग अभी तक नहीं कराए हैं तो हमारे यहाँ पर 4 बरसों से लगातार दुर्गा सबसती अनुष्ठान का आयोजन होता है नवरात्री पार्ट का तो उसके लिए बुकिंग करबा सकते हैं जल्द से जल्द आप संपर कर सकते हैं अब आगे बढ़ते हैं और आज तीनो दिन आपको क्या उपाय करना है वो आपको आज उपाय देते हैं उपाय तीनो दिन आपको करना है आपको ओम गंगर पताई नमहा इस मंत्र की ग्यारा माला करनी है और रोजाना सिवजी के मंदिर में जाकर के कपूर से भगवान भोलिनात की आरती करनी से परिवार की आरती करनी है और कोई भी मंत्र बोल सकते हैं अगर करपूर गौरम आता है आपको तो वो इस लोक बोल करके आप आरती करें नहीं तो आप भूले नात के आरती करके ओम जय से ओम कारा आप गा करके आरती कर सकते हैं कोई बैदिक मंत्रा आता है तो उससे कर सकते हैं नहीं तो ओम नवश्यवाय से भी आरती कर सकते हैं तो आप ये प्रक्रिया पूरे तीन दिन करेंगे और अपने दिन को बेहत सुन्दर और सुगम बनाएंगे चलिए आगे बढ़ते हैं और जानेंगे आज यानि की तीनों दिन का लव रासी फल सबसे पहले बात करेंगे रासियों के क्रम में सबसे पहली रासी मेस रासी के बा मैं यहाँ पर एक गजब की बात आपको बताऊं, तो जन्म कुंडली जो है वो बहुत ही महत्पूर होती है, जन्म कुंडली का प्रथम भाव जो कि सिंगल लोगों को दरसाता है, दुतिय भाव बाणी का यानि की कम्यूनिकेशन किसी से बातचीत होगी, तीसरा भाव दोस्त में कभी चर्चा करके आपको विस्तार से बताएंगे, कभी बहुत समझाएंगे कि कैसे जोतिस और आध्यात्म और हमारा जीवन कैसे जुड़ा हुआ है, प्रतेक चीज, एक स्टेप बाई स्टेप लगन कुंडली के यानि जन्म कुंडली के बारा भावों से जुड़ी में बहुत ज़्यादा केर कर रहे हैं, तीनों ही दिन इस्तितियां केर की बनेंगी और सबसे ज़्यादा आप ये देखेंगे कि गलत फहिमियां अगर हैं आप दोनों की बीच में तो वो गलत फहिमियां खत्म होंगी, अगर कोई गैप आगया किसी थार्ड पार्टी की बापस आने वाले हैं, तीनों दिन में इस्तितियां प्रवल रूप से बन रहे हैं, विसेश रूप से 6 अक्टूर की इस्तितियां बहुत खास हैं, जहां आपका रियूनियन हो सकता है। इस्तितियां यहां पर यह भी बन रही हैं कि आपके पार्टनर हसी मजाग दिन में बहुत ज़्यादा करेंगे, इस बज़े से थोड़े आप दोनों एक दूसरे के साथ में जगड़े कर सकते हैं। मजाग का सेंस ही नहीं पता है, ऐसे लोगों में दिक्कत हो जाती है। एक्ष्टर माइटल अफैर में आपका दिन बेहत सुन्दर रहेगा। हर दिन आपके लिए एक नई उम्मीद और नई उम्मीद लेकर भी आएगा और कई उम्मीद पूरी भी करवाएगा। खास करके 7 अक्टूबर आपको बड़ी खुसखबरी मिलने वाली है। आपके पार्टनर आपकी कोई बहुत बड़ी बात जो आप बहुत दिनों से उनसे उन्हें कन्विंस कर रहे थे वो चीज मान सकते हैं। दिक्कत यह है कि अगर हम किसी से बातचीत कर रहे हैं और उसे इंप्रेस करने कर रहे हैं तो वह इंप्रेस हो या ना हो कम से कम हमसे नाराज ना हो इस चीज का ध्यान रखना चाहिए। तो आपकी बाड़ी कहीं ना कहीं लोगों को नाराज कर सकती है। इसलिए विशेष अपनी बाड़ी पर नियंत्र रखना होगा। तीनों ही दिन। लव लाइफ में आपके पार्टनर के साथ में आपकी बहस जगड़े की स्तिति बहुत ज्यादा बनेगी। लेकिन यह स्तिति तब बनेगी जब आपका पार्टनर ही पास्ट के बारे में बार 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 बाते करेगा पास्ट और फिजिकल रिलेशन इत्यादी के बारे में बाते करेगा तो यह दिक्रत होगी। नहीं तो स्तितियां सामान नहीं बहुत सारी स्तितियों में आपकी no context situation की स्तिति बहतर होती हो दिखाई देगी married life में गलत फेमिया बहुत बन जाएंगे और यहाँ पर third party या extra affair जैसी स्तिति भी सामने आएगी आपके partner कई जूट दबा के रखें कई सच दबा के रखें कई जूट बोल रहें उनके कई सच कई असलियत कई सचाई सामने आ सकती है extra material affair में आपको बहुत ज़्यादा प्रयास करना चाहिए कि रिस्ते को बहतर बनाने के लिए आप अपनी और से पूरी कोसिस करें यह स्तिति है दोस्तों आप बात कर लेते हैं मिथुन रासी वालों की मिथुन रासी वालों अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन मतलब तीनों दिन की स्तितियां आपके लिए अकेले पन की बन रही है यानि सिंगल हैं तो जिन सामान नहीं लव लाइफ में बहुत खूबसूरत इस्तितियां रहेंगी पार्टनर बिस्वास आप पर बहुत करेगा और बिस्वास से आपका दिल जीत लेगा बिस्वास करेगा और उसके साथ साथ आपको गिप्ट देगा आप उसके प्यार में इतने ज़्यादा करीब हो जाएंगे उससे बहुत ज़्यादा एमोशन्स फीलिंग्स आपके मन में आ जाएंगी आप देखेंगे कि हमारा तो मन कर रहा था इस रिष्टा खदम करने का लेकिन अब इस रिष्टे में हम और ज़्यादा उलजते जा रहे हैं या और ज़्यादा एमोशनल होते जा रहे हैं हम छोड़ नहीं पाएंगे इस तरीगे के ख्याल बार-बार मन में आएंगे दोका नहीं दे पाएंगे नो कॉंटेक्ट में इस्तिती बहुत सुन्दर है बहुत अच्छी है फिर से आपकी बातचीत आपके पार्टनर से जरूर होने वाली है आज के दिन यानि की बिसेश रूप से तीनो दिन की स्तितियां है लेकिन बिसेश रूप से 6 अक्टूबर आपके पार्टनर से आपकी ब बढ़ने लगेंगे उससे आप उन्हें दिक्कत होगी और आप अपने husband wife के लिए बहुत ज़्यादा सोचें अपनी family के बारे में सोचें उस चीज से उन्हें चिड़ होगी तो आपको यह लगेगा कि यह व्यक्ति गलत है और फिर उससे विस्ता आप खत्म करना चाहेंगे ऐ कोई व्यक्ति मिलेगा वो पैसे आपके बहुत खर्च करवाने वाला है समय आपका बरबाद होगा पैसा बरबाद होगा यानि कि वो व्यक्ति आपको यूज करने कोशिस करेगा time pass करने कोशिस करेगा relationship में अगर किसी के साथ है तो वो आपके बहुत खर्चे करवाएगा औ और आपको एहसास करा देगा कि वो आपके emotions की नहीं बलकि एक तरह से जिस्म की भूँक लेकर बैठा है और वो आपसे या तो जिस्म या पैसा चाहता है और इसी बज़े से वो आपके साथ जोड़ा हुआ है अगर आपने अपनी feelings ज़्यादा दिखाई या बहुत ज़्याद से उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है married life में no context situation में इस्तिती यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपके लिए खराब बन रही है और extra marital affair में भी इस्तितियां बहुत ज़्यादा आपके लिए खराब हैं पूरे दिन आपको तीनों दिन इस्तितियां इतनी ज़्यादा खराब रहेंगी कि अकेला पंसा फील होगा कोई support नहीं कर रहा है कोई भी feelings की गद्र नहीं कर रहा है इस तरीके किस्तितियां नज़राएंगी दोस्तों अब बात कर लेते हैं सिंग रासी वालों की सिंग रासी वालों अगर आप सिंगल हैं तो आज के दिन आपको बहुत ज़्या कि बहुत ज़्यादा अच्छी है और merit life में भी बड़ी खुश्कवरी रहेंगी तीनों दिन आपके पार्टनर आपकी बहुत क्यार करेंगे एक्ष्टा फैर में आपको अपने पार्टनर पर बहुत ज़्यादा प्यार आएगा लेकिन उन्हें आपके फिलिंग्स के उतनी गदर नहीं होगी ये स्थिति है दोस्तों आप बात कर लेते हैं कन्यारासी वालों की कन्यारासी वालों अगर आप सिंगल हैं तो आज के तीनों दिन की स्थितियां जो हैं आप ये समझ लीजे कि बहुत ज़्यादा आपके लिए दुख तक्लीप भरी हैं क्योंकि आप जिसे भी प्रपोस करेंगे वो आपसे कॉंटेक्ट खतम कर देगा अपने दोस्त को जिस जानभूज करके एक्ष्ट्र मेरिटेल अफैर में आपके पार्टनर से आपको बड़ा प्यार मिलेगा ये स्थिति है दोस्तों आप बात कर लेते हैं तुलारासी वालों की तुलारासी वालों अगर आप सिंगल हैं तो आप ये देखेंगे कि आपकी बहुत ज़्यादा ग लेकिन जो लोग नो कॉंटेक्ट में रिलेसंसिप में बहुत समय से उनका पैचाप हो सकता है उनका एक्स पार्टनर बापस आ सकता है लव लाइफ में ये तकलीब भरा समय इसलिए हो सकता है क्योंकि आपके पार्टनर आपकी एक्स पार्टनर आपकी लाइफ में बापस आएं और present में आप confused हो जाएं no contact में हैं इस्तिती बहतर है आप अगर कहीं आगे नहीं बढ़ी हैं और अपने सुनाईगा भी बहुत जान यह स्थिती हैं दोस्तों अब बात कर लेतेएं वरिष्यक रासी वालों की वुरिष्यक रासी वालों अगर आप सिंगल हैं, तो आपके लिए इस्तितियां सामानने हैं, लब लाइफ में बहुत ज़्यादा कलेश की इस्तिति बनेगी, जगड़े बाद विवाद होंगे और फिजिकल रिलेशन को लिए करके फाइट होगी, आपके पार्टनर के साथ में आपके सेक्सवल फीलिं नो कॉंटेक्ट में इस्तिति बहुत ज़्यादा आपके लिए अच्छी है, क्योंकि फिर से आपको उस व्यक्ति का मैसेज आ सकता है, जिस व्यक्ति के आप इंतिजार में बैठें, एक्स पार्टनर का मैसेज आ सकता है, कॉल आ सकता है और आपको फिर से वो परिसान कर सकत मेरिड लाइफ में इस्तिती सामान ने है एक्स्टा मेरिडियल अफैर में पार्टनर के साथ में लंबी यात्रा पर जा सकते हैं विदेश यात्रा पर जा सकते हैं टाइम्स्मेंट कर सकते हैं यह इस्तिती है दोस्तों अब बात कर लेते हैं धनूरासी वालों की धनूरासी व लव लाइफ में love marriage fix हो सकती है no contact में थोड़ी स्थितियां खराब रहेंगी मनमुटाब रहेगा लेकिन बातचीत होगी married life में इन दिनों आप ये देखेंगे कि आपके partner आपकी feelings को बहुत ज्यादा मजा कोड़ा रहे हैं feelings का मजा कोड़ा रहे हैं और समझ नहीं रहे हैं उस स्थिति हैं दोस्तों बात कर लेते हैं मकर रासी वालों मकर रासी वालों सिंगल हैं तो किसी बुरे ब्यक्ति के प्यार में पगला सकते हैं love life में जगड़े बाद विवाद बढ़ेंगे कल इसकी स्थिति होगी और breakup हो जाएगा इन तीनों दिनों आपका बहुत बुरा कर रहे हैं कोई affair उनका ऐसे चीज़ें पता चल जाएंगी तो और बावाल होगा एक्ष्टा फैर में आपके पार्टनर आपके ही सामने वो सब कुछ करने वाले हैं जो आप बिल्कुल उनसे उम्मीद नहीं करते हैं कि ऐसा वो दुबारा करेंगे वो सब कुछ करने वाले यह स्थिदी अब बात कर लेते हैं कुमबरासी वालों की कुमबरासी वालों सिंगल हैं तो आपके दिन बहुत ज़्यादा अच्छे रहेंगे आपको कोई बहुत अच्छा प्यार मिल सकता है आप यह देखेंगे इन तीनों दिनों में ही कोई दोस्त भी बनाया है किसी कर एमोशनल भी हो गए हैं और पहले सो दोस्त है उसके साथ में भी और आपको उसने अपना भी लिया है खास करके एक तरफ प्यार वाले लोग प्रपोज करिए आपके लिए समय उत्तम है खास करके साथ अक्टूबर को प्रपोज कर सकते हैं लव लाइफ में इस्तिति अच्छ लाइफ में घर में कलेश की स्थिति बन सकती है और बहुत ज़्यादा कलेश इस वज़े से हो सकता है कि आपके पार्टनर अपने पेरेंट्स को ले करके बहुत ज्यादा इज़्जत और आपके लिए बहुत ज्यादा घ्रणा की बातें अलग-अलग अजीब बातें से परेसान होंगे इस बज़े से ऐसा करेंगे ये इस्तिति हैं दोस्तों अब बात कर लेते हैं मेन डासी वालों कि मेन डासी वालों अगर आप सिंगल हैं तो आपको कोई बहुत ज़्यादा emotional व्यक्ति मिल सकता है और आपके इसलिए बहुत emotional हो सकते हैं यानि कि बहुत अच्छा relationship आप बना सकते हैं लव लाइफ में आज के दिन आपके partner बहुत ज़्यादा emotional होंगे बहुत आपकी care करेंगे बहुत सारी इस्तितियां तीनों दिन आपके लिए बहुत अची रहेंगे लेकिन थोड़ा सा मन आपका खराब रहेगा मन असान रहेगा छे अक्टूबर के लिए extra marital affair में और married life में आपके partner physical relation को लेकर बहुत ज़्यादा fight करने वाले है नो contact में है तो आपको ये देखने को मिलेगा कि वो व्यक्ति जो आपको छोड़ कर गया है उसे अगर बहुत ज़्यादा आप contact करने कोशिस करते हैं बात करने कोशिस करेंगे तो वो यही कहेगा कि प्यार था इस तरीकी की बाते वो करनी वाला है इससे मन आपका थोड़ा असान्त हो जाएगा ये इस्तिती रहेगी दोस्तों आपके लवरासी फल की अगर आपको यह लवरासी फल पसंदा इस वीडियो को लाइक करें अप्रे दोस्तों के साथ सेयर करें और चैनल पर पहल दोस्तों नमस्कार